Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number ये 82 है। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है और Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 82 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को लेटेस्ट टेस्ट का नोटिफिकेशन पाने के लिए। यूट्यूब के बेल आइकन को प्रेस रखिएगा। इन सभी टेस्ट का आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो पेड टेलीग्राम ग्रुप से, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप कर दीजिए। तो तीन से चार सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना भी सोचना कि आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन के कुछ उदाहरण है, बताइए। डीजल, पेट्रोल, प्राकृतिक तेल, कोयला। जीवाश्म ईंधन, फॉसिल फ्यूल कौन कौन से हैं इसमें? देखिए कोयला है, पेट्रोल है, डीजल है, सारे के सारे तो फॉसिल फ्यूल है, प्राकृतिक तेल है। तो डी हो गया इसका आंसर, वन टू थ्री फोर। देखिए डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, कोयला हो गया, प्राकृतिक गैस, ये सारे के सारे जीवाश्म ईंधन के कुछ उदाहरण हैं। और जीवाश्म ईंधन को यदि आप जलाओगे तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर को जो है बाहर निकालेगा वो, ठीक है, और वायु प्रदूषण का कारण बनेगा। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। ताप विद्युत उत्पादन में किए जाने वाले निम्न श्रेणी के कोयले में राख का प्रतिशत कितना होता है? ठीक है, फ्लाई ऐश बनता है फिर वो कितना होता है? दस से पच्चीस प्रतिशत से तो ज़्यादा ही होता है, बीस से पच्चीस प्रतिशत, तीस से पैंतालीस प्रतिशत सही आंसर हो जाएगा इसका यहाँ पर, ठीक है। साठ से सत्तर प्रतिशत से कम होता है। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं, यूपीपीसीएस की भी और समीक्षा अधिकारी की भी। तो देखिए ताप विद्युत उत्पादन में उपयोग किए जाने वाले निम्न श्रेणी के कोयले में, कोयले की राख में जो है तीस से पैंतालीस प्रतिशत, उस कोयले में जो है तीस से पैंतालीस प्रतिशत की राख होती है। और इस राख में लेड यानी सीसा, आर्सेनिक, पारा, कैडमियम और यूरेनियम हो सकता है। और इससे होता है फ्लाई ऐश प्रदूषण, ठीक है, हवा के साथ उड़ती है ये ऊपर। फ्लाई ऐश प्रदूषण जो है ताप विद्युत संयंत्र के कारण होता है। और फ्लाई ऐश एक उप उत्पाद है जो ताप विद्युत संयंत्र में कोयले को जलाने से उत्पन्न होता है, ठीक है, इसी कोयले को जलाने से, जिसमें राख का प्रतिशत कितना, तीस से पैंतालीस प्रतिशत के बीच में।
नंबर थ्री पर आ जाइए, सामान्य वर्षा का पीएच मान कितना होता है? सामान्य वर्षा का पीएच मान होता है 5.6, ठीक है, और जो एसिड रेन होती है उसका होता है 4.2। तो सामान्य वर्षा का जो पीएच मान होता है वो पाँच दशमलव छः होता है। कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति के कारण यह थोड़ा अम्लीय होता है, जो दुर्बल कार्बनिक अम्ल बनाने वाले जल में घुल जाता है। अम्ल वर्षा की बात करें, एसिड रेन की बात करें तो एसिड रेन का पीएच मान आमतौर पर चार दशमलव दो से चार दशमलव चार के बीच में होता है, क्योंकि इसमें अम्ल की मात्रा अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, सिकोकू द्वीप निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? सिकोकू द्वीप इस टेस्ट में करंट अफेयर्स के प्रश्न है और जीएस के प्रश्न है। सिकोकू द्वीप जो है वो है जापान में, तो ए है इसका आंसर। देखिए सिकोकू हो गया, क्यूशू हो गया, होक्काइडो हो गया, होन्शू हो गया, ये जो सारे के सारे हैं जापान के विभिन्न द्वीपों का समूह है, ठीक है। और यह क्षेत्रफल के सही अवरोही क्रम को प्रदर्शित करता है। अगर क्षेत्रफल पूछ ले तो होन्शू सबसे बड़ा, उसके बाद होक्काइडो, क्यूशू और शिकोकू। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, मृदा स्वास्थ्य कार्ड की शुरुआत प्रधानमंत्री के द्वारा राजस्थान के सूरतगढ़ से की गई थी, कब? एक वर्ड छूट गया यहाँ पर, कब की गई थी? फरवरी सभी में कॉमन है, फरवरी 2015 में की गई थी, सी है इसका आंसर। तो मृदा स्वास्थ्य कार्ड की शुरुआत जो है फरवरी 2015 में भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा राजस्थान के सूरतगढ़ से की गई थी। ये कथन कारण वाला सवाल है, दो से तीन प्रश्न से पूछे जाते हैं एग्जाम में। पहला स्टेटमेंट है, मतलब कथन है, पलाश को जंगल की आग कहा जाता है, इसका कारण क्या है? इसके तने से खास तरह का रसायन निकलता है जिससे जंगल में लगने, जंगल में आग लगने का खतरा जो है बढ़ जाता है। देखिए बिल्कुल पलाश को जो है जंगल की आग कहा जाता है, करेक्ट है, लेकिन दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत है। इसके तने से ऐसे कोई सा भी रसायन नहीं निकलता है किसी भी प्रकार का जिससे जंगल में आग लगने का खतरा बढ़ जाता है, बल्कि जो इसके फूल होते हैं वो इतने आकर्षक होते हैं, उनके ही कारण जो है पलाश को जंगल की आग कहा जाता है। तो यहाँ कूट में जो पहला कथन है कि कथन और कारण दोनों सही हैं और कथन सही व्याख्या करता है, गलत है। कथन और कारण दोनों सही हैं, कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता, ये भी गलत हो जाएगा स्टेटमेंट। यहाँ जो सही उत्तर होगा वो सी होगा, कथन सही है किंतु कारण जो है वो गलत है। तो कथन सही है, कारण गलत है, क्यों? क्योंकि पलाश एक वृक्ष है जिसके फूल बहुत ही आकर्षक होते हैं और इसके आकर्षक फूलों के कारण ही इसे जंगल की आग कहा जाता है, ना कि कोई खास तरह का रसायन इसके जड़ या तने से निकलता है जिसके कारण जंगल में आग लगने का खतरा बढ़ जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, संसदीय मामलों पर किसके द्वारा निर्णय लिया जाता है? प्रधानमंत्री के द्वारा, कैबिनेट समिति के द्वारा, लोकसभा स्पीकर के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा? देखिए संसद के मामले में सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, इसमें एलिमिनेट कर दीजिए। क्या है इसका आंसर? इसका उत्तर है कैबिनेट समिति के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। तो संसदीय मामलों पर जो है कैबिनेट समिति द्वारा निर्णय लिया जाता है, जिसे राष्ट्रपति द्वारा औपचारिक रूप दिया जाता है, जिसके नाम पर सांसदों को एक सत्र के लिए बैठक हेतु बुलाया जाता है। तो राष्ट्रपति भी आंसर होता तो करेक्ट होने की संभावना होती, लेकिन सबसे अच्छा उत्तर है कैबिनेट समिति। करंट अफेयर्स का सवाल है, हाल ही में जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? यानी ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत को जो स्थान प्राप्त हुआ है वो कौन सा है? वो है एक सौ पैंतीसवां। तो वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक यानी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? यह विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है और हाल ही में जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में भारत को एक सौ पैंतीसवां स्थान मिला है, यानी खराब स्थिति है भारत की एक सौ छियालीस देशों में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? यह इंपॉर्टेंट है सवाल, टेस्ट सीरीज में कई बार हमने चर्चा की है। यह है राजस्थान में और सारे के सारे जिले राजस्थान के दे दिए इसमें, राजस्थान के जोधपुर में है ये। तो देखिए सेन केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी central the central arid zone research institute, यह है जोधपुर में, राजस्थान के जोधपुर में। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए, वज्र प्रहार एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, इसमें भारत के साथ निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल होता है? और ये वज्र प्रहार का जो हाल ही में तेरहवां संस्करण है वो भारत में संपन्न हुआ, भारत के हिमाचल प्रदेश में संपन्न हुआ। वज्र प्रहार में भारत के साथ है संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी। तो वज्र प्रहार भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है और हाल ही में इसका तेरहवां संस्करण जो है भारत के हिमाचल प्रदेश में संपन्न हुआ। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी का मेंबर नहीं है? जी ट्वेंटी में मेंबर है ऑस्ट्रेलिया, चीन भी है, भारत भी है, वियतनाम नहीं है। तो जी ट्वेंटी समूह में जो है अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, यूरोपीय union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। वियतनाम इसका मेंबर नहीं है। वियतनाम की जगह कुछ भी हो सकता है, सिंगापुर हो सकता है, लाओस हो सकता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट सवाल है ये, विश्व गौरैया दिवस 2022 की थीम क्या है? कुछ ही पूछ सकता है, विश्व गौरैया दिवस मनाया कब जाता है, 2022 की थीम क्या है? गौरैया हमारी प्राकृतिक धरोहर, जैविक विविधता और गौरैया हमारा पर्यावरण और गौरैया गौरैया से मुझे प्यार है। देखिए विश्व गौरैया दिवस 2022 की थीम है I love sparrow, यानी गौरैया से मुझे प्यार है, ऑप्शन नंबर ए। तो विश्व गौरैया दिवस 2022 की थीम है गौरैया से मुझे प्यार है, I love sparrow. Question number thirteen पर आ जाइए, एक बीमारी है ट्रैकोमा, शरीर के किस अंग की बीमारी है ये? मानव शरीर के किस अंग की बीमारी है ट्रैकोमा? गले की, आंख की, मस्तिष्क की या यकृत की? ट्रैकोमा बीमारी का संबंध है आंख से, ठीक है। ट्रैकोमा रोग जो है एक जीवाणु के द्वारा होता है, यानी बैक्टीरिया के द्वारा होता है। उस बैक्टीरिया का नाम है क्लेमिडिया ट्रैकोमाइटिस, क्लेमिडिया ट्रैकोमाइटिस, और यह आंखों की बीमारी है ट्रैकोमा, ठीक है। जैसे कि रतौंधी आंखों की बीमारी है, उसी तरह से जिसको बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, विटामिन ए की कमी के कारण होती है वो। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक यानी आईबीआरडी में कितने सदस्य हैं? कितने हैं? एक सौ बयानवे नहीं है, एक सौ नब्बे से भी कम है, वन एट्टी एट है। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक यानी आईबीआरडी में वर्तमान में एक सौ अट्ठासी सदस्य देश हैं और इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1945 में, ठीक है। वर्ल्ड बैंक का ही है, विश्व बैंक का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा सही है। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बजट शब्द को संविधान में शामिल किया गया और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 118 में वार्षिक वित्त विवरण का प्रयोग किया गया है। देखिए पहली बात तो बजट शब्द का प्रयोग संविधान में है ही नहीं कहीं पर भी, तो बयालीसवां हो या चौवालीसवां हो गलत है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 118 में नहीं है, 112 में है वार्षिक वित्त विवरण का उल्लेख, तो दोनों के दोनों गलत हैं, इसलिए इसका डी है आंसर। देखिए भारतीय संविधान में बजट शब्द का कहीं पर भी प्रयोग नहीं किया गया है। इस संदर्भ में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्त विवरण का प्रयोग किया गया है, इसलिए डी स्टेटमेंट सही है क्योंकि दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं। करंट अफेयर्स का सवाल है, हाल ही में भारत की पुरुष बैडमिंटन टीम ने थॉमस कप 2022 के एक तरफा फाइनल मुकाबले में 14 बार के चैंपियन इंडोनेशिया को 3-0 से हराकर पहली बार थॉमस कप का खिताब जीता। आपको बताना है कि यह जो मुकाबला है वो कहाँ आयोजित किया गया था। प्रश्न पूछने का तरीका कुछ भी हो सकता है। थॉमस कप 2022 आयोजित किया गया था थाईलैंड में, ठीक है। जीता किसने? भारत ने इंडोनेशिया को हराकर 3-0 से।
तो भारतीय पुरुष बैडमिंटन बैडमिंटन टीम ने 15 मई 2022 को एक बड़ी उपलब्धि हासिल की है। थाईलैंड के बैंकॉक में आयोजित थॉमस कप 2022 के एक तरफा फाइनल मुकाबले में चौदह बार के विश्व चैंपियन इंडोनेशिया को तीन शून्य से हराकर पहली बार थॉमस कप जीता। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। ट्रैवल एंड टूरिज्म डेवलपमेंट सूचकांक 2021 में शीर्ष देश, किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? किस देश ने किया है? अमेरिका ने, जापान ने, फ्रांस ने या भारत ने? Travel and tourism development index में जापान जो है शीर्ष स्थान पर है। अगर भारत की बात करें तो भारत का स्थान है चौवनवा। तो ट्रैवल एंड टूरिज्म डेवलपमेंट सूचकांक 2021 में जापान का स्कोर है पाँच दशमलव दो और इसने शीर्ष स्थान हासिल किया है। इसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका है, तीसरे पर है स्पेन, चौथे पर है फ्रांस और पाँचवें पर है जर्मनी। और भारत की बात करें तो भारत का स्कोर है चार दशमलव दो, ठीक है, और भारत को स्थान मिला है चौवनवा। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। इंडियन पॉलिटी का सवाल है, संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज के वर्तमान प्रारूप को, स्वरूप को कब अपनाया गया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, बीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस या छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर ये जो एटीन है इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसका उत्तर है बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर ए। तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई संविधान सभा की बैठक के दौरान राष्ट्रीय ध्वज को उसके वर्तमान स्वरूप में अपनाया गया था। बहुत सारे एग्जाम में पूछा है सवाल कई बार। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। नॉर्डिक देशों के साथ भारत की दूसरी शिखर बैठक कब संपन्न हुई? चार मई, चार जून, चार जुलाई, चार अगस्त दो हज़ार बाईस, बाईस बाईस बाईस। चार कॉमन है यहाँ पर और सन कॉमन है यहाँ पर, और उत्तर निकलेगा मंथ से। चार मई 2022 को संपन्न हुई। देखिए, नॉर्डिक देशों के साथ भारत की दूसरी शिखर बैठक जो है चार मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के डेनमार्क यात्रा के अवसर पर कोपेनहेगन में संपन्न हुई। और कि इसकी अध्यक्षता किसने की? इसकी अध्यक्षता की है डेनमार्क के प्रधानमंत्री मैट फ्रेडरिक्सन ने। और अगर पूछ ले कि नॉर्डिक देशों में कौन-कौन से देश शामिल हैं, डेनमार्क है, नॉर्वे है, आइसलैंड है और फिनलैंड है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आज अंतिम प्रश्न है ये, और प्रश्न है नाटो के संबंध में। नाटो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है गलत है? देखिए, नाटो एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राजनीतिक और सैन्य संसाधनों के माध्यम से अपने सदस्य देशों को स्वतंत्रता और सुरक्षा की गारंटी देता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी, ठीक है, 1949 में। और वर्तमान में अब्दुल्ला शाहिद इसके महासचिव हैं और भारत नाटो का मेंबर नहीं है। बिल्कुल, जो भारत है नाटो का मेंबर नहीं है, अगर यहाँ होता नाटो का मेंबर है तो यही स्टेटमेंट गलत होकर आंसर मिल जाता अपना, लेकिन ये सही है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी, ये भी सही है। और नाटो एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, करेक्ट है इतना, जो राजनीतिक और सैन्य संसाधनों के माध्यम से अपने सदस्य देशों को स्वतंत्रता और सुरक्षा की गारंटी देता है। वर्तमान में इसके जो महासचिव हैं वो अब्दुल्ला शाहिद नहीं है, तो सी वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, क्योंकि वर्तमान में जो इसके महासचिव हैं वो हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग, ठीक है, जेंस स्टोल्टेनबर्ग। भारत नाटो का मेंबर नहीं है और उन्नीस सौ उनचास में हुई थी नाटो की स्थापना। नाटो का पूर्ण रूप क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। नाटो एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो राजनीतिक और सैन्य संसाधनों के माध्यम से सदस्य देशों को स्वतंत्रता और सुरक्षा की गारंटी देता है। तो देखिए ट्वेंटी प्रश्न थे, इसमें हमने कवर किए करंट अफेयर्स के प्रश्न और जीएस के प्रश्न, इन सब की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके पीडीएफ आपको मिलेगा पेड टेलीग्राम ग्रुप में ही, ठीक है। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप कर दीजिए। धन्यवाद।